तो दोस्तों, आज के दिन ये आईपीएल इतिहास का सबसे सुनहरा दिन आप कह सकते हैं, क्योंकि आप सबको पता चल ही चुका होगा, लेकिन फिर भी मैं बता दूं कि आज के दिन आईपीएल मैच में करीब करीब 8-10 रिकॉर्ड टूटे हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहला रिकॉर्ड तो आप सबको पता चल ही चुका होगा कि मुंबई इंडियंस के खिलाफ सनराइजर्स हैदराबाद ने 277 रन बनाए। जी हाँ दोस्तों, ये कोई 50 ओवर का मैच नहीं था, ये टी ट्वेंटी मैच था। इस टी ट्वेंटी मैच में आईपीएल के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर 277 बन चुका है और मुंबई को जीतने के लिए 278 रनों की ज़रूरत है। आप सबको याद ही होगा कि क्रिस गेल ने 175 रन ठोके थे जब दो रन बने थे। आरसीबी के तरफ से वो खेल रहे थे पुणे सुपर जायंट्स के खिलाफ 2013 में दो रन पर 5 विकेट, ये सबसे बड़ा स्कोर अब तक था। लेकिन अब सनराइजर्स हैदराबाद ने मुंबई इंडियंस के खिलाफ हैदराबाद में 2024 में 277 रनों का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। दो सौ तिरसठ से पहले एलएसजी के नाम पर है ये रिकॉर्ड, दो सौ सत्तावन रनों का रिकॉर्ड है। 2023 में 248 आरसीबी जीएल बेंगलुरु 2016 में, 246 सीएसके वर्सेस आरआर चेन्नई 2010 में। दोस्तों अगले रिकॉर्ड की बात करूं तो ये रिकॉर्ड टूटा नहीं है, लेकिन इस पंक्ति में जाकर बैठ गए हैं। Most sixes in in team innings in the IPL, मतलब एक ही टीम ने एक ही अपने इनिंग में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने के रिकॉर्ड में सनराइजर्स हैदराबाद नंबर चार पर आ चुके हैं। जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे, आरसीबी वही जो मैच है RCB versus Pune super giants के खिलाफ 2013 में 21 छक्के लगे थे। क्रिस गेल ने उसमें से काफ़ी ज़्यादातर मारे थे। 20 छक्के आरसीबी वर्सेस गुजरात लायंस के खिलाफ 2016 में लगे थे और उसके बाद 20 छक्के दिल्ली कैपिटल्स वर्सेस गुजरात गुजरात लायन दिल्ली 2017 में लगे थे। और RCB PBKS, RR PBKS, CSK, KKR इन्होंने भी अठारह अठारह छक्के लगाए थे और आज भी इस मैच में अठारह छक्के लगे हैं। यानी अगर देखें तो चौथे नंबर पर ही आ चुके हैं, लेकिन अठारह अठारह छक्के लगाने वाली चार टीमें हैं। तो बात करें अगले रिकॉर्ड की तो fastest team hundreds in IPL history by overtaken. जी हाँ दोस्तों, आईपीएल के हिस्ट्री में अभी तक सीएसके के खिलाफ पीबीकेएस ने 6 ओवर में शतक लगाया था। जी हाँ दोस्तों, टीम का स्कोर था वो शतक हंड्रेड के पार हुआ था। केकेआर वर्सेस आरसीबी बेंगलुरु 2017 में उन्होंने भी 6 ओवर में शतक कंप्लीट किया था। उसके बाद सीएसके वर्सेस मुंबई इंडियंस 2015 में इन्होंने 6.5 ओवर्स ली थी हंड्रेड कंप्लीट करने में और आज हैदराबाद नंबर चार पर आ चुके हैं। यहाँ पर भी सात ओवर में इन्होंने अपनी हंड्रेड कंप्लीट की थी।
बात करें अगले रिकॉर्ड की तो highest score after first ten overs in IPL. जी हाँ दोस्तों, पहले 10 ओवर में सबसे बड़ा स्कोर बनाने वाली सनराइजर्स हैदराबाद पहली टीम बन चुकी है। उन्होंने 10 ओवर में, पहली 10 ओवर में 148 रन बनाकर दो विकेट पर उन्होंने ये बनाए थे। इससे पहले मुंबई का रिकॉर्ड था वो सनराइजर्स के खिलाफ 2021 में 131 रन बनाए थे उन्होंने तीन विकेट खेकर खोकर। पीबीकेएस वर्सेस srh 2014 में उन्होंने भी 131 रन बनाए थे तीन विकेट ही खोकर। Deccan Chargers versus Mumbai Indians DY Patil 2008 में उन्होंने 130 रन बनाए थे और आरसीबी वर्सेस पीबीकेएस बेंगलुरु 2016 में एक सौ उनतीस रन बनाए थे। तो यहाँ पर सनराइजर्स हैदराबाद नंबर वन पर पहुँच चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुछ आ, अलग रिकॉर्ड्स के, इंडिविजुअल रिकॉर्ड्स की अगर बात करें तो fastest IPL fifties versus Mumbai Indians. जी हाँ दोस्तों, मुंबई इंडियंस के खिलाफ सबसे कम बॉलों में फिफ्टी लगाने का रिकॉर्ड ऑफकोर्स पैट कमिंस के नाम है। आप सबको याद ही होगा कि जसप्रीत बुमराह को पैट कमिंस ने पाँच छक्के लगाए थे एक ओवर में और चौदह गेंदों में फिफ्टी का रिकॉर्ड नाम अपने नाम किया था। पैट कमिंस के के आर की तरफ से खेल रहे थे। उसके बाद Abhishek Sharma ने आज 16 गेंदों में सेंचुरी माफ कीजिएगा फिफ्टी बनाई है, फास्टेस्ट फिफ्टी मुंबई के खिलाफ, और वो भी सिर्फ 16 ही गेंदों में। उसके बाद ऋषभ पंत ने भी अठारह गेंदों में मुंबई के खिलाफ 2018 में बनाई थी और आज ट्रेविस हेड ने भी हैदराबाद के लिए मुंबई के खिलाफ अठारह गेंदों में फिफ्टी लगाई है। जी हाँ दोस्तों, अजिंक्य रहाणे ने भी ये कारनामा किया है, लेकिन उन्हें गेंदें लग गई थी 19 मुंबई इंडियंस के खिलाफ 50 लगाने में, फास्टेस्ट 50 लगाने में। अब बात करते हैं दोस्तों fastest IPL 50 for SRH. जी हाँ दोस्तों, सनराइजर्स हैदराबाद के लिए सबसे कम गेंदों में फिफ्टी लगाने वाले Abhishek Sharma पहले नंबर पर आ चुके हैं। जी हाँ, उन्होंने 16 गेंदों में आज 50 लगाई और उसके बाद आज ही ट्रेविस हेड ने 18 गेंदों में 50 बनाने का रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया है। तो ये दोनों प्लेयर आज ही के दिन एक ही मैच में अपने मतलब पहले तो ट्रेविस हेड ने बनाया था रिकॉर्ड, लेकिन उसी वक्त Abhishek Sharma ने उनका ये रिकॉर्ड तोड़ दिया और 16 गेंदों में फास्टेस्ट 50 का रिकॉर्ड srh के लिए अपने नाम कर लिया। उससे पहले डेविड वार्नर दो बार 20 गेंदों में बना चुके हैं, मोजिक हेनरिक्स 20 गेंदों में एक बार बना चुके हैं और डेविड वार्नर फिर से 21 गेंदों में 50 बना चुके हैं। ये फास्टेस्ट 50 अभी तक थी सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से। Highest power play score for SRH, power play में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले srh के लिए नंबर वन का ये स्कोर हो चुका है। इक्यासी रन उन्होंने बनाए थे छः ओवर में एक विकेट खोकर, और उससे पहले उन्होंने केकेआर के खिलाफ 2017 में उन्नासी रन बनाए थे, सतहत्तर रन दो बार, एक बार पीबीकेएस, एक बार डीसी के खिलाफ उन्होंने बनाए हैं। और अब लास्ट और बेस्ट एक और रिकॉर्ड की बात कर ले तो highest score in the power play for SRH in the IPL. Individual score अगर बात करें तो सबसे बड़ा स्कोर पावर प्ले में बनाया था डेविड वार्नर ने 25 गेंदों में बासठ रनों का। 2019 में 20 गेंदों में उनसठ उनसठ रन आज ट्रेविस हेड ने बनाए हैं, अपने नाम कर लिया है नंबर दो का। उसके पहले डेविड वार्नर ने ही तेईस गेंदों में उनसठ रन का रिकॉर्ड बनाया था अपने नाम, और डेविड वार्नर ने ही 26 गेंदों में छप्पन का रिकॉर्ड भी उन्हीं के नाम था। लेकिन ट्रेविस हेड आज इस लिस्ट में आ चुके हैं नंबर दो पर। उन्होंने पावर प्ले में 20 गेंदों में उनसठ रन का रिकॉर्ड, जो दो नंबर का रिकॉर्ड है सनराइजर्स के, के तरफ से अपने नाम कर लिया है। अगर बात करें Abhishek Sharma और जैसे कि मैं आपको स्कोर की बात करूं तो सबसे पहले तो देखेंगे आप कि Abhishek Sharma ने काफ़ी ज़बरदस्त धुलाई की थी Sunrisers Hyderabad की तरफ से मुंबई इंडियंस की, जिन्होंने काफ़ी खतरनाक सिर्फ और सिर्फ अगर देखें तो तेईस गेंदों में तिरसठ रन बनाए हैं, तीन चौके और सात छक्के इसमें शामिल है। उनका स्ट्राइक रेट है दो सौ तिहत्तर का। उसके बाद ट्रेविस हेड ने चौबीस गेंदों में बासठ रन बनाए, नौ चौके लगाए इन्होंने, तीन छक्के लगा पाए। Abhishek Sharma काफ़ी ज़्यादा छक्के लगाए और दो सौ अट्ठावन का स्ट्राइक रेट रहा ट्रेविस हेड का। उसके बाद आप मरक्रम ने अट्ठाईस गेंदों में बयालीस की पारी खेली और फिर से एक बार हेनरिक क्लासेन, जी हाँ दोस्तों चौंतीस गेंदों में अस्सी, जी हाँ दोस्तों चौंतीस गेंदों में अस्सी की धुआंधार पारी खेली, जिसमें उन्होंने भी सात छक्के और चार चौके लगाए और इस तरह से 277 का एक बड़ा स्कोर बना मुंबई इंडियंस के खिलाफ, जो कि काफ़ी अच्छी बॉलिंग लाइनअप मानी जाती है, काफ़ी तगड़ी गेंदबाजी मानी जाती है। लेकिन अगर बुमराह को छोड़ दिया जाए तो किसी की भी आज किसी को भी छोड़ बख्शा नहीं गया है। तो आप सबकी इस पर क्या राय है ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, और वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।